इस प्रश्न में हमें बहुपद px के शून्यक ज्ञात करने हैं और शून्यक वो संख्याएं होती हैं या चर के वो मान होते हैं जो बहुपद को शून्य बना दें। तो शून्यक ज्ञात करने के लिए हम बहुपद को शून्य के बराबर रखते हैं, इससे हमें चर के कुछ मान मिलते हैं। फिर हम जांच करते हैं कि उन चारों चरों के मान बहुपद में रखने पर शून्य आता है कि नहीं आता। जिनके रखने पर शून्य आएगा वो सारे बहुपद के शून्यक हैं। एक यहाँ पे त्रिघात बहुपद दिया है, देखो अगर इसको ब्रैकेट को खोलते हैं हम तो देखो x की तीन घातें बन जाएंगी। इस x को x से गुणा करो x स्क्वायर आएगा, फिर x से गुणा करो x क्यूब आएगा, x क्यूब। जितनी घात होगी बहुपद की अधिकतम उसके उतने शून्यक हो सकते हैं। तो यहाँ अगर हम px बराबर x, x माइनस दो और x प्लस तीन को जीरो रख दें हम तो इसके शून्यक आ जाएंगे। तो इस समीकरण को हल कर लेते हैं हम। कभी भी दो संख्याओं का गुणनफल अगर जीरो हो, दो या दो से अधिक संख्याओं का गुणनफल जीरो हो, तो उनमें से कम से कम एक संख्या जीरो जरूर होती है। तो इसीलिए या तो x बराबर जीरो होगा, या x माइनस दो बराबर जीरो होगा, या x प्लस तीन बराबर जीरो होगा। तो या तो x बराबर जीरो आया, या x बराबर दो आएगा, या x बराबर माइनस तीन आएगा। तो ये तीन संख्याएं x के तीन मान जीरो, दो और माइनस तीन, ये तीनों मान ऐसे हैं कि इस समीकरण में अगर रख दें, बहुपद में रख दें, देखो जीरो रखने पर भी बहुपद जीरो हो जाएगा, इसका मतलब ये तीनों इसके शून्यक हैं। अगर इन मानों को हम जांच करें, px बराबर x, x माइनस दो और x प्लस तीन, अगर हम p जीरो निकालते हैं, p जीरो निकालेंगे, जीरो गुणा में जीरो माइनस दो, जीरो प्लस तीन, देखो जीरो गुणा में कुछ भी करो तो उत्तर जीरो आता है, तो इसका मतलब ये इसका शून्यक है। अब हम निकालते हैं दो, पी दो, देखो दो, दो माइनस दो, यहाँ दो प्लस तीन, तो इसमें ये जीरो हो जाएगा, दो माइनस दो जीरो, और जीरो गुणा में कुछ भी जीरो होता है। अब तीसरा निकालते हैं p माइनस थ्री, तो यहाँ पे आएगा माइनस थ्री, यहाँ माइनस थ्री माइनस टू और यहाँ पे माइनस थ्री प्लस थ्री। इस बार ये जीरो हो गया है, तो जीरो इंटू एनीथिंग जीरो। तो इस तरह से क्या देखा हमने कि जो शून्यक होते हैं वो बहुपद को शून्य बना देते हैं। तो देखो हमारे पास कौन कौन से बहु इसके शून्यक हैं, जीरो, दो और माइनस तीन। ये सिर्फ एक अंक का प्रश्न है, तो विद्यार्थी सिर्फ इसको यहाँ पर छोड़ सकते हैं, इसमें जांच की आवश्यकता नहीं है।